वाइल लाइफ में खुद को जीवीत रखना सबसे बड़ी चुनौती होती है। शिकारी जानवरों से रक्षा के लिए विभिन प्रजातियों के जीव अलग-अलग टेक्नीक्स का इस्तिमाल करते हैं। उधारन के लिए आप ग्लाइफो ग्लोसस मोलोसस को ही देख सकती हैं। ये एक प्रकार का मेंड़क होता है जो खत्रा मैसूस होने पर खुद को गुबारे की तरफ फुला लेता है। आप शायद सोच रहे होंगे कि भला इस तरफ फूलने से ये खुद की रक्षा कैसे कर पाएगा। दोस्तों जब मेंड़क खुद को फुला लेता है तो ये दिखने में काफी स्ट्रेंज लगता है जिससे अन्ये जानवर करीब आने से डरते हैं। एक बिल के अंदर जाकर ये खुद को फुला लेता है। ऐसा करने से यदि कोई जानवर इने बाहर निकालना चाहे तो वो काम्याब नहीं हो पाएंगे। अपने शरीर का आकार बड़ा करने से ये शिकारी जीव के मौ में भी सही से नहीं घुस पाएंगे। एक गुबारे को निगलना लगभग नामुम्कीन होगा। दोस्तों फोटो में आप देख सकते हैं कि ये मेंड़क आखिर किस हद तक खुद को फुलाने में सक्षम है। ये तो सरिफ एक एक एक्जेमपल है। वाइल लाइफ में कई ऐसे जानवर हैं जो खुद को बचाने के लिए अलग-अलग ट्रिक्स और स्ट्रेटजी का इस्त लक्षा का ये तरीका अब पुराना हो गया है। शिकारी से बचने के लिए अपनी खुद की पूच को खा जाना अब ट्रेंड में है। साउथ एफरिका के कोस्ट पर आर्मडिलो ग्रिडल्ड लिजार्ड नाम के एक छिपकली पाई जाती है जो बेहत यूनिक और खास तो ये रोल हो जाती है और ऐसा लगता है जैसे ये अपनी पूच को ही खा रही है। ये तरीका इन्हें अन्य जानवरों से प्रोटक्ट करने में काफी मदद करता है। छिपकली बिलकुल राउंड हो जाती है जिन्ने देखकर प्रिडेटर कन्फ्यूज हो जाता है कि आख जैसे जानवर की नजर में भी आसानी से नहीं आती है। उन्हें चटान से बाहर निकालना लगबग नामुम्किन होता है। ये चिपकली यदि रोल हो जाए तो किसी भी कीमत पर शिकारी इन्हें बाहर नहीं निकाल सकता। इसके अलावा ये चिपकली जब रोल होती है तो तो इसकी बोड़ी पर काटे आ जाते हैं, फ्लैट होने पर ये काटे भी फ्लैट हो जाते हैं, जिससे किसी को भी नुकसान नहीं पहुंच सकता है, लेकिन रोल होने पर इनसे जानवरों के सांसात इंसानों को भी नुकसान पहुंच सकता है, इसका एक फाइदा और है कि ये स चिपकली शिकारी जीओं के ऊपर खून की धार छोड़ती है इससे जीव ढर जाता है और वहां से भागने में ही भला ही समझता है है रानी की बात यह है कि चिपकली अपनी आखों से खून निकालती है और यह धारा कोई मामूली नहीं होती बलकि इसमें इतना प्रेशर होता ह है कि यह 3 फीट तक वार कर सके पांच इंच की चिपकली से भला इससे जादा और क्या एक्सपेट किया जा सकता है शॉट हॉन लिजार्ड अपनी आख के कोने से खून निकालती है जिसे देख ऐसा लगता है जैसे एक जेट इसकी आखों में लगा हो यह चिपकली केवल सफाई भी करती है इससे खून का स्वाथ भी बहुत वाहियात हो जाता है यदि कोई जीव इस खून को चकता है तो उसका पेट भी खराब हो सकता है आम तोर पर कुट्टे या फिर कायोट ऐसा करते हैं दोस्तों अब गैको की बात करते हैं गैको को हाथ में लेने पर यह अ गैको ने मेड़ा गासकर में एक अजीबो गरीब वाक्या देखा था एक बड़ी सी चिपकली छोटी गैको को मुह में दबा कर कहीं जा रही थी वह से निगल नहीं वाली थी कि अचानक छोटी गैको अपनी स्किन छोड़ कर मुह से बाहर निकल जाती है और जमीन पर से ले ज RAW कर सकें ऐसा माना जाता है कि रात में शिकार के लिए निकलने वाले साब से बजने के लिए ईश्वर ने इन्हीं ये वरदान दिया है हाना कि ये वर्दान स्पीनी माउस की शक्ति के आगे कुछ भी नहीं है दोस्तो चूहों को आम मैमल समझा जाता है लेकिन सभी चूहे एक जैसे नहीं होते स्पीनी माउस यानि की काटेदार चूहों के स्किन को हटा दिया जाए तो वो बहुत जल्द दुबारा ग्रो कर जाते हैं यहाँ पर भी कारण वही है जब भी कोई जानवर इन पर अटैक करता है तो चूहे स्किन का वो हिस्सा बोड़ी से अलग कर देते हैं और इससे इन्हें जादा फरक नहीं पड़ता है स्टडी में पाया गया है कि स्पीनी माउस का यदि 60 परतिशत हिस्सा भी अलग हो जाए तो वो अपना साधारन जीवन जी सकते हैं 21 से 50 दिनों के भीतर उनके पास नई स्किन आ जाती है कुछ साइंटिस्ट का ऐसा मानना है कि आने वाले कुछ सो वर्षों में शायद इनसान भी इतनी तीजी से अंगों को विक्सित करने में सक्षम हो जाएगा हाला कि इस पर अभी भी रिसर्च की अवश रखता है इस दुनिया में कुल इनसानों का जितना वजन है उतने ही वजन के बराबर चीटिया भी मौजूद है चीटिया अक्सर बिल बना का रहती है ऐसे में यदि अचानक कहीं पानी भर जाता है या फिर बाड़ आ जाती है तो उनके पास बचने का बहुत कम समय होता है चीटियों ने इस समस्या को दूर करने के लिए राफ्ट बनाना सीख लिया है एक चीटि राफ्ट बनाना शुरू करती है और फिर ग्रुप की सारी चीटियां उसका साथ देने लगती है बहुत कम समय में ही चीटियां राफ्ट बना कर तयार कर लेती है यदि पानी के लेवल में बढ़ोतरी होती है तो सारी चीटिया दो मिनिट के अंदर ही उस राफ्ट पर आ जाएंगी उनके उपर उनके बच्चों को अंडों को और लार्वा को भी बचानी की जिम्मेदारी होती है अब चाहे पानी कितनी ही दिनों तक क्यों न रहे उस तहरते राफ्ट पर चीटिया आराम से जिन्दा रह सकती है हाला कि कई बार ऐसा भी होता है कि चीटियों को जान बचाने तक का मौका नहीं मिलता नियू औरल्यांस में साल 2005 है भयंकर बाड आई थी जिसका नाम केटरीना था पानी इतना तेजी से भर गया कि चीटियों को बिल से बाहर निकलने तक का मौका नहीं मिल पाया था और उनकी मौत हो गई थी चीटियों की अलग-अलग प्रजातियों की ताकत भी अलग-अलग होती है रेगिस्तान में भी चीटियों की कई प्रजातियां पाई जाती है ऐसी जगों पर कीडे मुकोडे शिकार करने के लिए एक खास ट्रिक अपनाते हैं वो सैंड की मदद से एक फनर बनाते हैं अब जब भी कोई जीव यहां आकर बैटता है या गलती से गड़े में गिर जाता है तो वो वहाँ पर फस जाता है चाहते वो भी वो बाहर नहीं निकल पाता रेट के दिवारों पर चढ़ना बिलकुल भी आसान नहीं होता ऐसे परिस्तितों में एंट लायन और भी जाता घातक हो जाती है ये शिकार पर रेट डालना शुरू कर देती है जिससे की एक प्रकार का एवलांच क्रेट होता है कुछी देर में जीवहार मान जाता है और फिर एंट लायन अपना जहर शिकार के शरीर में इंजेक्ट कर देती है और उसे खीच कर जमीन के नीचे ले जाकर आराम से भोजन का लिफ्थ उटा दी है ऐसा नहीं है कि चीटियां किसी जानवर का शिकार नहीं बनती बर्ड्स अकसर चीटियों के लार्वा की तलाश में जुटे रहते हैं बड़े कीडे मुकोडे चीटि को अपना भोजन बनाने की फिराक में रहते हैं लेकिन चीटि का शिकार करना इतना भी आसान नहीं होता और उस कंडिशन में तो बिलकुल भी नहीं जब आप इस खास चीटि का शिकार कर रहे हो असल में ओर्डिन टेमाकीज नाम की ये चीटि जम्प लगाने में माहिर होती है यदि ये रेत के गड़े में फ़स भी जाएं तो एक जम्प लगा कर वहां से बाहर निकलने में सक्षम होती है इनके मेंडिबल्स यानि कीट मंडियां भी बहुत ताकतवर होती है ये 525 फीट प्रति सेकंड की रफदार से शिकार पर वार कर सकती है चीटियों के अलावा कुछ बड़े जानवर भी जम्प लगाने में उस्ताद माने जाते है गेजल जो हीरन की एक प्रजाती होती है ये अपने चार पैरों का इस्तेमाल करके जम्प लगाते है इससे ये कई फीट लंबी छलांग लगाते हैं और इनके भागने की रफदार बढ़ जाती है यदि बाग शेर या चीता इनका पीछा कर रहे होते हैं तो वो एक समय पर आकर हार मां जाते हैं देखा जाए तो ये दोनों ही जीवों के लिए बहतर रहता है ऐसा करने से हीरन किसी का भोजन करने से बच जाता है तो शिकारी जानवर उस जीव पर अपना समय वेर्थ करने की बजाए आसान टार्गेट ढूनने लगता है तो इसे अधिक से दिक लाइक और शेयर करें आज के लिए बस इतना ही आप से फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार